Hey guys, hello everyone, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing great और आशा करता हूं कि आप सभी का हाल काफी अच्छा होगा। Welcome back once again to an very important and exciting another video session of HPSC ITI Principal 2024। आज से हम लोग HPSC ITI principal का बैच को स्टार्ट कर रहे हैं और साथ ही साथ गाइडेंस सीरीज को भी स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें मैं आप लोग को ए टू जेड स्टार्टिंग से लेकर एंड तक गाइड करूंगा, सिलेबस के ऊपर, एमसीक्यू के ऊपर, लाइव आपका डाउट सेशन के ऊपर या फिर क्लासेस आप लोग को चलाया जाएगा। ए टू जेड आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा। आज स्टार्टिंग है, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैकेनिकल का क्या रहने वाला सिलेबस, सब्जेक्ट वाइज वेटेज के बारे में डिस्कस करेंगे, किस किस सब्जेक्ट से पूछा जाता है मैकेनिकल का। इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है सभी सब्जेक्ट, उन सब्जेक्ट में से सब टॉपिक कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है, किस किस टॉपिक को आपको ज्यादा ध्यान देना हर एक सब्जेक्ट में, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो as you know that course को लॉन्च कर दिया गया। जिन बच्चों को नहीं पता है, आप लोग काफी टाइम से इसका वेट कर रहे थे, काफी सारा डिमांड था, फाइनली हम लोग इसको लॉन्च कर दिए हैं। और इससे जस्ट पहले अगर मैं बात करता हूं तो सेम सिलेबस के ऊपर एमपी में आईटीआई प्रिंसिपल वैकेंसी आ चुका है, जिसमें हम लोग 80% तक का रिजल्ट दिए थे, यानी मैक्सिमम जो कैंडिडेट्स आज के टाइम पे वो इंटरव्यू का तैयारी कर रहे हैं वो the civil point से ही थे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसी तरह से मेहनत से प्रिपरेशन करोगे। हाँ, हम लोग का गाइडेंस जो रहेगा वो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक रहेगा, जब तक आप लोग का सिलेक्शन ना हो जाए तब तक हम लोग आपको प्रॉपर तरीके से गाइडेंस करेंगे। अभी प्री का बात करा जाए, मेंस का बात करें, फिर इंटरव्यू का बात कराया जाए, इंटरव्यू का गाइडेंस हम लोग एमपी में चलाए थे प्रिंसिपल के लिए, आप लोग भी चलाया जाएगा, यानी ए टू जेड आप लोग के लिए प्रोवाइड करा जाएगा। ए टू जेड मतलब ए टू जेड है ना। लेकिन आप लोग को भी मेहनत करना है, जम के लग जाना है। ये टाइम जितना आपको टाइम मिलेगा, कम से कम टाइम मिलेगा, इस टाइम का यूटिलाइजेशन करना है, ज्यादा से ज्यादा जितना हो सके अपना टाइम का यूटिलाइजेशन करो। कंटेंट बहुत ही अच्छा आप लोग को मिलेगा, ए ग्रेड मिलेगा। कंटेंट हम लोग दे चुके हैं, डिलीवर कर चुके हैं, सिलेक्शन दे चुके हैं। इस बेसिस में कॉन्फिडेंट पूरा हूं कि अगर आप बस अपना टाइम दोगे, ढंग से पढ़ोगे और हम लोग का गाइडेंस आप लोग को रहेगा। जहां भी कोई दिक्कत होता है मैं आप लोग को इवन व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, कोई भी चीज समझ नहीं आता आप मेरे से पूछ सकते हो। लाइव डाउट सेशन तो चलाया ही जाएगा, आप लोग को हर एक चीज के ऊपर गाइड करा जाएगा एंड तक। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैकेनिकल सिलेबस, जैसे मैंने आपको कहा। और उससे पहले एज you know that हम लोग का कंप्लीट जो सेशन है, है ना, यानी कंप्लीट कोर्स आप लोग को लॉन्च कर दिया गया for the HPSC ITI principal 2024 Chanakya batch, है ना। चाणक्य बैच हम लोग नाम क्यों रखे, क्योंकि इससे पहले अगर मैं बात करता हूं तो जो हम लोग का एमपी में आया था आईटीआई प्रिंसिपल, उसमें भी चाणक्य बैच था और सिर्फ चाणक्य बैच एक नहीं था, उसमें तीन तीन बैच हम लोग का आया था। पहला या फिर टू पॉइंट आया था तो थ्री पॉइंट आया था, क्योंकि हम लोग का उस तरह का कंटेंट था कि बच्चे आ रहे थे। मैक्सिमम, जैसे मैंने कहा ना कि मैक्सिमम स्टूडेंट अगर सौ बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है तो नब्बे से लेकर पंचानवे बच्चा हम ही लोग से पढ़ाई किया था। बाकी तो मुझे लग रहा है सेल्फ प्रिपरेशन किया था, क्योंकि डेडिकेटली डेडिकेटेड वे में हम ही लोग केवल उसको प्रोवाइड किए थे, पढ़ाए थे पूरी तरह से। तो बहुत अच्छा रिजल्ट दिए, उम्मीद करता हूं कि इसमें भी आप लोग अगर ढंग से पढ़ेगा हम लोग रिजल्ट सबसे बेहतर देंगे। तो इसमें आप लोग को क्या क्या मिलने जा रहा है, कंप्लीट कोर्स आपको मिलेगा, कंप्लीट कोर्स जिसमें कंप्लीट रिकॉर्डेड वीडियोस आपको मिल जाएगा आपको। क्योंकि अगर मैं बात करूं रिकॉर्डेड वीडियो क्यों सर, क्योंकि जैसे मैंने कहा एमपी में था रिजल्ट शानदार, अब हरियाणा में, हरियाणा में करना है, अब की बार शानदार रिजल्ट देना है आप लोगों को। क्यों रीजन मैं बता रहा हूं, क्योंकि देखो एमपी का अगर आप सिलेबस का भी मैं जस्ट डिस्कस करूंगा, एमपी का हूबहू सिलेबस इस बारी जो है ना वो एचपीएससी यानी कि हरियाणा में दिया गया है, एकदम सेम सिलेबस है। आपको मैं दिखाऊंगा एक एक पॉइंट, एक एक टॉपिक, एक एक सब टॉपिक आपको वहां पे देखने को मिल जाएगा। तो सेम सिलेबस के ऊपर हम लोग दे चुके हैं रिजल्ट और इसीलिए बहुत अच्छा रिजल्ट इसमें होने वाला है। मैं पूरा उम्मीद करता हूं और पूरा मेरे हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट में हूं। और कोई भी अगर दिक्कत होता है तो इन दोनों नंबर में कॉन्टैक्ट कर सकते हो, इसमें आपको लाइव वीडियो लेक्चर, लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूं कि यहाँ पे सर आप लोग को रिकॉर्डेड देंगे तो लाइव आप कुछ प्रोवाइड नहीं करें। लाइव आपका स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, जैसे मैं कह रहा हूँ लाइव डाउट सेशन रहे या कोई क्वेश्चन थ्योरी वगैरह समझना है डाउट तो उसका चला जाएगा, थ्योरी का स्पेशल लाइव सेशन चलाया जाएगा, है ना। इसके अलावा एमसीक्यू सेशन आप लोग को चलाया जाएगा, मोस्ट एक्सपेक्टेड रहे, है ना, इन सभी का क्वेश्चन सेशन चलाया जाएगा। जब आप बोलिएगा लाइव हम लोग आ जाएंगे, ए टू जेड, मतलब मैंने जैसे कहा कि आप लोग को इंटरव्यू का सेशन करवाया जाएगा वन टू वन, आप लोग को जूम कॉल के थ्रू इंटरव्यू का प्रिपरेशन कराया जाएगा। मतलब हर एक चीज आप लोग को मिलने जा रहा है। इसमें आपको नोट्स पूरा का प्रॉपर मिल जाएगा, आपको नोट्स बनाने का जरूरत नहीं है, केवल लेक्चर देखना, क्योंकि आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं है, डेढ़ से दो महीने का टाइम है। तो उस दो मंथ में अगर आप सोच रहे हो तो आपके लिए क्या है कि भाई नोट्स भी प्रिपेयर मत करो, बस लाइव लेक्चर देखो, है ना। जितना भी लेक्चर आप लोग को मिलेगा जो लाइव फॉर्म में, रिकॉर्ड फॉर्म में आपको दिया गया, उन सभी लेक्चर को देखना है और उसका नोट्स आप लोग को मिल जाएगा, उसको आप डाउनलोड कर लीजिए और प्रिंट आउट निकाल के पढ़ना स्टार्ट कर दे। बिल्कुल भी टाइम डिले मत करना। और मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आप नोट्स मत बनाइएगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, लाइव देखते हैं या फिर रिकॉर्ड वीडियो देखते हैं और उसके साथ साथ लाइव नोट्स प्रिपेयर करते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम का वेस्ट होता है, ये गलती मत करना। इसके अलावा हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस टेस्ट सेट भी देने वाले हैं आप लोग को ढेर सारा। टेस्ट सीरीज में आप लोग को मिलेगा लाइव एकदम करंट के बेसिस पे आपका सारा एनालिसिस करते हुए बेस्ट से बेस्ट हम लोग आप लोग को टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड करने वाले हैं। और कोर्स को लेने के लिए मैं आपको बता देता हूं, the civil point आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। The civil point आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना, वहां से डाउनलोड कर लेना। चलिए बात करते हैं सिलेबस के ऊपर। ये देख सकते हो एचपीएससी की तरफ से, है ना, देखो यहाँ पे सेक्रेटरी का यहाँ पे साइन भी नजर आएगा। तो ये आप लोग का दिया गया है सिलेबस, जिसमें मैकेनिकल, अगर मैं मैकेनिकल का सिलेबस का बात करता हूँ, यहाँ पे इंजीनियरिंग मैकेनिक्स भी है और इंजीनियरिंग ड्राइंग भी है, लेकिन ये हैदर सर लेंगे। हैदर सर अगर मैं बात करता हूँ, ड्राइंग की दुनिया में इंडिया के सबसे टॉप मोस्ट फैकल्टी में आते हैं, है ना, तो वो करवाएं आपको इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और इंजीनियरिंग ड्राइंग। अब बारी आता है मेरा मैकेनिकल का कोर का, अगर मैं बात करूँ, जिसमें आ जाता है fundamental of thermal science. Thermal science में आ जाता है, अगर मैं बात करूं थर्मल साइंस में बेसिकली, तो इसमें तो चार सब्जेक्ट देखने को मिलता है। एक आपको इसमें देखने देखने को मिलता है थर्मोडायनेमिक्स, जो बच्चा मैकेनिकल का है उनको पता होगा, लेकिन मैं आपको आइडिया दे देता हूं। थर्मल साइंस में चार सब्जेक्ट, एक हो जाता है थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स आ जाता है पहला ये सब्जेक्ट आ जाता है। सेकंड अगर मैं बात करता हूं तो आ जाता है मेरा आईसी इंजन आ जाता है, अगर मैं थर्ड बात करता तो हो जाता मेरा R A C refrigeration and air conditioning, और फोर्थ आ जाता मेरा पावर प्लांट। क्या जाता मेरा? Power plant. अब इसमें आपको क्या क्या सिलेबस में दिया गया है वो मैं आपको बता देता हूं। एक तो चीज आपको थर्मोडायनेमिक्स देखने को मिल जाएगा, ये आप देख रहे हो, ये आपका क्या थर्मोडायनेमिक्स है। देखो इंट्रोडक्शन टू दी थर्मोडायनेमिक्स है ना, प्रॉपर्टीज, फॉर्म ऑफ एनर्जी है ना, इसके अलावा थर्मोडायनेमिक सिस्टम के बारे में क्या क्या हो जाता है, open system, close system, isolated system, adiabatic system, कई सारा सिस्टम के बारे में पढ़े हो। प्रॉपर्टीज क्या आ जाता है, जैसे कोई भी अलग अलग तरह का प्रॉपर्टी देखते हैं, जैसे प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, डेंसिटी हो गया, समझ आया, ये these all are my properties. Form of energy, जैसे हीट एनर्जी हो गया, हीट एनर्जी से वर्क एनर्जी में, वर्क एनर्जी से हीट एनर्जी में कन्वर्-, कन्वर्जन करते हैं, तो एनर्जी का कन्वर्जन की वजह से प्रॉपर्टीज में चेंज आता है। जैसे कोई चीज को ठंडा से गर्म करोगे तो वो टेम्परेचर को ड्रॉप किया, तो टेम्परेचर ड्रॉप किया यानी कि उसका प्रॉपर्टी जो है वो घटा या बढ़ा, है ना, एनर्जी के हटने से बढ़ने से कोई चीज गर्म गई यानी एनर्जी आया तब तो उसका टेम्परेचर बढ़ा, उसका डेंसिटी बढ़ा होगा घटा होगा, है ना, वॉल्यूम में चेंज आया होगा, प्रेशर में चेंज आया होगा। तो वही एनर्जी का कन्वर्जन करने से प्रॉपर्टीज में क्या चेंज आता है, इन सब के बारे में पढ़ते हैं। तो ये सब हम लोग देखेंगे। इसके अलावा सिस्टम, अब सिस्टम क्या होता है, जो हम लोग स्टडी करते हैं कोई भी चीज, जैसे अगर मैं बात करता हूँ, आप मुझे अभी देख रहे हो, मेरा स्टडी करो कि मैं कैसा दिख रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, क्या बोलने का ट्राई कर रहा हूँ, मेरा आंख किधर जा रहा है, यानी मैं सिस्टम हो गया। सिस्टम जिसमें स्टडी करते हैं तो वो सिस्टम कितना तरह का होता है उस सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, है ना। ओपन होता है, क्लोज सिस्टम होता है, आइसोलेटेड सिस्टम होता है। उसी तरह बात करेंगे फ्लो के बारे में। फ्लो सिस्टम बोले तो एक होता है क्लोज सिस्टम, एक होता है ओपन सिस्टम। जैसे कोई पाइप या चैनल है, कोई पाइप है जिससे पानी एक तरफ से आ रहा है एक तरफ से जा रहा है, तो ओपन हो गया। और क्लोज का बात करेंगे तो क्लोज के अंदर ही कोई मशीन मान लो, जैसे आपका घर का फ्रिज हो गया, फ्रिज के अंदर का जो रेफ्रिजरेंट है वो अंदर में घूमते घूमते रहता, कभी बाहर नहीं आता, कि बाहर आएगा लीक कर जाएगा तब तो ठंडा ही नहीं करेगा, तो मेरा क्लोज सिस्टम हो जाएगा। समझ गए। पिस्टन सिलेंडर का अरेंजमेंट, आप फ्यूल जो डालते हो अपना बाइक के टैंक में या कार के टैंक में, वो जाता सिलेंडर के अंदर, वो वहीं पर कंबसन होता, पूरा जल के राख हो जाता, तब जाकर वो एग्जॉस्ट होता है। तो अंदर में जो भी काम हो रहा कंबसन का वो क्लोज सिस्टम कहलाएगा, वो सब के बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा टाइप ऑफ वर्क के बारे में देखेंगे थर्मोडायनेमिक्स में। वर्क, वर्क जो हम लोग करते हैं, कितना तरह का वर्क होता है उस सब के बारे में। ये कई तरह का वर्क होता है, आइसोकोरिक, आइसोबेरिक, आइसो, आइसोथर्मल आ जाता है, पॉलीट्रोपिक आ जाता है, एडियाबेटिक वर्क आ जाता है। इन सब वर्क कैसे करते हैं हम लोग, हीट कैलकुलेशन करेंगे। प्रोसेस के बारे में देखेंगे, कोई एक पॉइंट से दो पॉइंट अगर जा रहा है तो इसको कहा जाता है प्रोसेस, वन से लेकर टू तक जा रहा है। जैसे होता है ना कि आप इस एग्जाम को निकालने के लिए कई सारा प्रोसेस से पार करोगे कि सर मैंने सबसे पहले फॉर्म अप्लाई करा, फिर मैंने अच्छा कोर्स लिया, वहां से मैं पूरा मेहनत करके पढ़ा, इसके बाद मैं एग्जाम देने गया, ये सारा प्रोसेस है, तब जाके एक फाइनल आपको रिजल्ट मिलता है। तो वो प्रोसेस कितना तरह का होता है, अलग अलग लॉ का बारे में बात करेंगे, जैसे जीरोथ लॉ हो गया, फर्स्ट लॉ हो गया, सेकंड लॉ हो गया। जीरोथ लॉ भी होता है थर्मोडायनेमिक्स को जो टेम्परेचर के बारे में बताता है, फर्स्ट लॉ इंटरनल एनर्जी के बारे में बताता है, सेकंड लॉ एंट्रोपी के बारे में बताता है। ये सब आपको समझ में आएगा, डोंट वरी। फिर कार्नोट थ्योरम, पहला जो दुनिया में इंजन बनाया गया था वो था कार्नोट इंजन। वो कार्नोट इंजन ऐसा था जो सबसे ज्यादा एफिशिएंसी दे, मैंने आउटपुट, वर्क आउटपुट सबसे ज्यादा देता, लेकिन ये रियल में इंजन ये नहीं था, ये हाइपोथेटिकल था, आइडियल इंजन था। लेकिन हाँ, जितना भी बाद में जो भी रियल आज के टाइम पे जो भी इंजन पॉसिबल है, जैसे आप देखते हो ऑटो, ऑटो साइकिल में चलता है आपका डीजल पेट्रोल इंजन चलता है, डीजल इंजन हो जाता है जो कि डीजल में चलता है, उसी तरह गैस टर्बाइन हो जाता है, पावर प्लांट में चलने वाला स्टीम टर्बाइन इंजन होता है, ये सब का सब कारण से ही इंस्पायर होके बनाया गया। तो वो सभी इंजन के बारे में पढ़ते हैं। फिर एंथैल्पी, एंट्रोपी, ये सब एक तरह से एनर्जी का फॉर्म होता है, इसके बारे में समझेंगे। तो ये these all are my thermodynamics, यहां से लेकर यहां तक क्या आ गया मेरा थर्मोडायनेमिक्स हो गया। और मैं आपको पहले बता देता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट अगर आपके लिए रहने वाला है तो वो रहने वाला फंडामेंटल ऑफ थर्मल साइंस ही, जिसमें से thermodynamics is very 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 important. तो ये मैं आपको पहले बता देता हूं सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जिसमें से अगर आप किसमें ज्यादा ध्यान दोगे तो एक तो ध्यान दोगे आप प्रॉपर्टीज पे, है ना, प्रॉपर्टीज पे ध्यान देना। थर्मोडायनेमिक सिस्टम, यहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है। फिर आ जाता है मेरा थर्मोडायनेमिक प्रोसेस, ये इंपॉर्टेंट आ जाता है, लॉज बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है, और ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ एंथैल्पी एंट्रोपी है, ये कार्नोट थ्योरम है, ये सब आ जाता है। यानी कुल मिला के पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट है ही। अब आ जाता है मेरा आईसी इंजन, जैसे मैंने कहा था second IC engine. IC engine में क्या होता है, आईसी इंजन मतलब सर इंटरनल कंबसन इंजन, जैसे आपका बाइक हो गया, कार हो गया, ट्रक हो गया, बसेस हो गया, ये सब इंटरनल कंबसन, इंटरनल मतलब क्या, अंदरूनी, अंदरूनी कंबसन, अंदर में ही फ्यूल जल रहा है, जैसे आप पेट्रोल डालते हो बाइक में, अंदर में ही कंबसन और जल रहा है, तब आपको आउटपुट देता है। अगर आप कोई बाइक देख लो, कार देख लो, हर जगह देखो, पेट्रोल, डीजल, सीएनजी, गैस जो भी डालो, अंदर में ही कंबसन होता है, ये सब कहलाता है इंटरनल कंबसन। कंबसन माने जलना, इंटरनल माने अंदरूनी, तो वो सारे इंजन। तो इंटरनल कंबसन इंजन के बारे में। अब इसमें टू स्ट्रोक भी होता है, फोर स्ट्रोक भी होता है, मतलब पिस्टन जो होता है, ये सिलेंडर के अंदर का जो पिस्टन रहता है, ये पिस्टन अगर ऊपर से लेकर नीचे तक, इसको कहा जाता है एक स्ट्रोक। इसको क्या कहते हैं हम लोग, स्ट्रोक कहते हैं, है ना। इसको कहते हैं हम लोग bottom dead centre, bottom dead centre, और ऊपर यहाँ जो आ जाता है इसको कहते हैं टॉप डेड सेंटर। तो टॉप से लेकर बॉटम एक्चुअली बनाया जाता है कुछ इस तरह से, ऐसा बनाया जाता है। ये पिस्टन हो गया, ये कनेक्टिंग रड, ये क्या क्या कहलाता है, कनेक्टिंग रड, ये क्या कहलाता है मेरा पिस्टन कहलाता है। तो ये पिस्टन क्या आता है, ये हो गया मेरा टॉप डेड सेंटर से लेकर बॉटम डेड सेंटर तक जो मेरा पिस्टन आगे पीछे आगे पीछे करता है उसी को हम लोग बोलते हैं। चलो मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखो मेरे पास जो दिख रहा है ना, यही कहलाता है, ये पिस्टन होता है और ये होता है कनेक्टिंग रड। ये सिलेंडर के अंदर मान लो समझो इस तरह का सिलेंडर के अंदर बंद रहता है और सिलेंडर के अंदर ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, तो टॉप से लेकर बॉटम तक जो जाता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं एक स्ट्रोक। अब ये दो बारी में अगर दो स्ट्रोक में आपका कंबसन हो जा रहा है तो उसको बोलते हैं टू स्ट्रोक इंजन। अगर ये चार बार चल रहा है, मतलब एक दो तीन चार, चार बार चला तो उसको कहेंगे हम लोग फोर स्ट्रोक इंजन। अब इसमें आ जाता है एसआई और सीआई। एसआई मतलब होता है स्पार्क इग्निशन, जहां पे स्पार्क प्लग का यूज करते हैं, और सीआई मतलब होता है कंबसन इग्निशन इंजन, जहां पे हम लोग क्या करते हैं, फ्यूल इंजेक्टर थ्रू डीजल को छिड़का जाता है। और स्पार्क प्लग इंजन में हम लोग पेट्रोल यूज करते हैं, ये ध्यान रखना, इसमें हम लोग पेट्रोल का यूज करते हैं फ्यूल के तौर पे, और आपके कंप्रेस इग्निशन इंजन में हम लोग जो यूज करते हैं वो डीजल का करते हैं। इसलिए ये जो साइकिल होता है, इस साइकिल को कहा जाता है ऑटो साइकिल, और इसमें चलने वाले साइकिल को कहा जाता है डीजल साइकिल। ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे बहुत अच्छी तरह से, डोंट वरी। तो ये हम लोग देखेंगे।
वही देखो एसआई में चलता है ऑटो साइकिल, सीआई में चलता है डीजल आपका साइकिल, इसके बारे में। तो यहां से आईसी इंजन आपका हो गया। तो एक तो आप समझ गए कौन सा सब्जेक्ट हो गया सर थर्मल में, थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स हो गया, समझ गए। सेकंड सब्जेक्ट क्या आ गया आपका, आईसी इंजन, जैसे मैंने कहा IC engine, internal combustion engine. और थर्ड आ जाता है आपका आरएसी, रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग। रेफ्रिजरेशन मतलब आ गया रेफ्रिजरेटर, जो आपके घर में फ्रिज होता है, तो आखिर उसका कैसा वर्किंग फंक्शन होता है, कैसे वो ठंडा करता है किसी चीज को, उसमें कौन सा कूलेंट रहता है, कूलेंट कैसे ठंडा कर पाता है, ये सब के बारे में डिस्कस किया। अलग अलग तरह का रेफ्रिजरेंट क्या क्या आ जाता है, प्रोसेस क्या हो जाता है, ओपन होता है, क्लोज होता है, इन सब के बारे में समझेंगे। और फिर आ जाता है एसी, जो आप घर पे एसी भी लगा हुआ देखते हो बैंक वगैरह में, इंडस्ट्री में, है ना, तो वहां पे क्या जाता है, दुकान में, मॉल में, तो एसी वो कैसे काम करता है। तो यानी तीन सब्जेक्ट आपको देखने को मिलता है थर्मल साइंस में। इन तीनों को हम लोग बहुत ही बेहतरीन ढंग से आपको पढ़ाना है, फिगर के साथ, डेरिवेशन के साथ, जो भी आपको, जो मैं वीडियो भी कई बार दिखाता हूँ, एनिमेशन दिखाता हूँ, जैसे मैं प्रैक्टिकल चीज़ें दिखाता हूँ कि कैसे कैसे काम करता है, तो इस तरह से हम लोग इसको पढ़ेंगे। नाउ आ जाते हैं हम लोग क्या, एक हो गया थर्मल वाला पार्ट, एक आ जाता है मेरा क्या, वर्कशॉप वाला पार्ट। वर्कशॉप मीन्स क्या होता है, एज you know that कि वर्कशॉप यानी वर्कशॉप इंडस्ट्री, जहां पे इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग वगैरह होता है। तो मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या करता हूं हम लोग, अगर मैं एक चीज बोलूंगा, ये जैसे पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड का जो पार्ट है ये कैसे बना हुआ है, अगर आप बोलोगे कैसे, या फिर मैं अगर आपको दिखाता हूं कि ये देख सकते हो मेरे पास क्या है, ये देख सकते हो ये मेरा बॉल रोलर बेयरिंग है। एक होता है रोलर बेयरिंग और दूसरा होता है जैसे मेरा यहाँ देख सकते हो ये मेरा है क्या, बॉल बेयरिंग है, है ना, ये बॉल बेयरिंग है, रोलर बेयरिंग है। अब ये बेयरिंग कैसे बना हुआ है, आप अगर ये जानना चाहते हो कि सर ये बेयरिंग कैसे बना, इस तरह कई सारा मेरे पास मैकेनिकल का पार्ट है। लेकिन बात यह कुल मिला के कि आप पहले बात तो एक रॉ मटेरियल लेते हो, जैसे आप आपने आयरन, जैसे आपको पता है कि लोहा से बनेगा, कुछ एलॉय एलिमेंट से भी बनेगा, लेकिन मेन तो आयरन है, तो मैंने आयरन लिया, मान लो आयरन से बनाना है, इस, इसी आयरन में अगर मैं कार्बन मिला देता हूँ परसेंटेज में, तो मेरा कास्ट आयरन भी बन सकता है, स्टील भी बन सकता है, depending upon the alloy element. हम लोग स्टील में कम कार्बन मिलाते हैं और कास्ट आयरन में ज़्यादा कार्बन मिलाते हैं, और कुछ एलॉय एलिमेंट मिलाते हैं, जैसे टंगस्टन हो गया, क्रोमियम हो गया, वेनेडियम हो गया, जिंक हो गया, ताकि उसका मैकेनिकल प्रॉपर्टी इनहांस हो जाए, उसका हार्डनेस, डक्टिलिटी, ये सबको मैनेज करने के लिए, ताकि लॉन्ग लास्टिंग तक चले, कोरोजन वगैरह ना हो, जंग ना लगे, है ना। इसके अलावा हाई टेम्परेचर की वजह से वो खराब ना हो जाए, मेल्ट ना कर जाए, इसके वजह से कुछ एलॉय एलिमेंट भी मिलाते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं क्या, जो भी एलॉय एलिमेंट होता है ये सब कहा जाता है। तो खैर कहने का मतलब क्या कि आप आपने आयरन और कार्बन का कुछ एलॉय ले लिया, अब इसको क्या करेंगे, सबसे पहले तो दो तरीके से बना सकते हैं, या तो इसको सबसे पहले हम लोग कटिंग वगैरह करेंगे। मान लो आपने पिस्टन जैसा बनाना, तो ऐसा बनाना, पिस्टन जैसा ऐसा कुछ बनाया होगा आप, है ना, फिर यहाँ पे कनेक्टिंग रॉड ऐसा जोड़ेगा, ऐसा कुछ आप बनाओगे ऐसा, तो कटिंग वगैरह करोगे तो यहाँ पे आ जाता क्या, मेटल कटिंग का।
मेटल कटिंग आ जाता है। या हो सकता है कि मेटल कटिंग नहीं, पहले आप कास्टिंग करते हो, क्योंकि ये जो बनाया जाता है ये कास्टिंग के थ्रू बनाया जाता है। तो सबसे पहले आप कास्टिंग करोगे, क्या करोगे, सबसे पहला जो प्रोसेस रहेगा वो मेरा कास्टिंग रहेगा। कास्टिंग क्या होता है सर, मैं एक किलो आयरन को लिया, उसको गर्म में पूरा डाल दिया, पिघल गया, पानी जैसा हो गया। अब उसको ढांचा जैसा बनाते हैं जिसको पैटर्न कहा जाता है। उस पैटर्न के अंदर हम लोग सांचा जिसको कहते हैं, सांचा में जो गर्मा गर्म मेरा रहेगा, पानी के फॉर्म में मेल्टन मोटल रहेगा, आयरन रहेगा, उसको डाल देंगे, वो अंदर चल जाएगा। फिर उसको सूखने का टाइम दीजिए, जैसे वो सूख जाएगा उसको तोड़ देंगे और तोड़ के मेरा निकल जाएगा। तो आपने करा कास्टिंग। अब कास्टिंग जब आप करते हो तो कई सारा इधर उधर इधर उधर मेटल का पार्ट चिपका हुआ रहेगा, उसको फिनिशिंग भी तो करना, कटिंग करना है, एक्सेस ऑफ मेटल रहेगा। तो फिर आ जाता प्रोसेस मेरा मेटल कटिंग का। किसका आ जाता है, मेटल कटिंग का आ जाता है। मेटल आपने कटिंग कर दिया तो यहाँ पे देखो कास्टिंग आ गया, मेटल कटिंग आ गया, है ना, मेटल कटिंग आ गया। अब मेटल कटिंग के बाद आपको मान लेते हैं यहाँ पे कुछ पीसेस जोड़ना है, जैसे देखो यहाँ पे ये पीस जोड़ा गया, ये वाला पार्ट को जोड़ा गया, ये पार्ट को जोड़ा गया, कुछ और भी रिंग वगैरह पार्ट को जोड़ा गया। तो आपको यहाँ पे मान लो उसको जोड़ने के लिए वेल्डिंग करोगे तो यहाँ जरूरत पड़ेगा मेरा वेल्डिंग का। किसका जरूरत पड़ेगा आपको, वेल्डिंग का जरूरत पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे वेल्डिंग भी आ गया। फिर कई सारा आप फिटिंग भी इसमें अटैचमेंट करोगे, जैसे देखो ना यहाँ पे रिंग लगाया गया, ये सभी क्या है, पिस्टन का रिंग है, ये पिस्टन का रिंग है, ऑयल रिंग होता है, कंप्रेशन रिंग होता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखोगे यहाँ नट वगैरह जोड़ा गया है, ये सभी क्या करो, फिटिंग करते हो, फिटिंग करते हो ना, ताकि वो अच्छी तरह से काम कर पाए जिस चीज के लिए हम लोग बना रहे हैं। तो फिटिंग यहाँ पे आ जाता है। और इन सब में लास्ट में क्या आ जाता है, फिटिंग के बाद अगर मैं बात करता हूँ, है ना, फिटिंग के लास्ट में आ जाता फिफ्थ नंबर में मेरा क्या, मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट, कि आखिर इसको मेजर करना है भाई, ये कितना बड़ा है, कितना लेंथ का है, कितना बड़ा इसका डायमीटर है, क्योंकि ये मान लो पिस्टन जाके जो लगेगा मेरा इंजन पे, तो कितना बड़ा अंदर जाके शाफ्ट के अंदर जाएगा, कितना बड़ा यहाँ पे लॉक करने के लिए नट चाहिए, बोल्ट चाहिए, ये भी तो आपको साइज मेजर करना पड़ेगा। तो सारे के सारे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट और गेजेज जो होता है, अलग अलग तरह का वायर गेज आता है, कई तरह का गेज के बारे में बात करेंगे, उन सब के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे और एक आपका सब्जेक्ट है, इसी में देख सकते हो यहाँ पे मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के बारे में, इंजीनियरिंग मटेरियल, यानी कि यहाँ पे आप लोग को वर्कशॉप तो पढ़ना ही है, ये सारा का सारा जो मैंने कहा यहाँ पे लिख देता हूं मैं, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा, ये सारा का सारा किसमें आ जाएगा, आ गया बिना वर्कशॉप में, वर्कशॉप में आ गया। और एक आपको पढ़ना है engineering material, engineering material, engineering materials, engineering material में एज ए इंजीनियर हम लोग के लिए सबसे ज्यादा मटेरियल कौन सा इंपॉर्टेंट है, ऐसे तो कोई सारा इंपॉर्टेंट है मटेरियल, लेकिन एज ए मैकेनिकल इंजीनियर में बात करता हूं तो हम लोग के सबसे इंपॉर्टेंट है स्टील। और स्टील क्या होता है, आयरन, कार्बन और कुछ एलॉय मिलके बनता है, और कास्ट आयरन उसके बाद अगर कहा जाए तो, तो वही बात है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज कि आखिर कौन कौन सा, क्योंकि मैं क्यों सिलेक्ट किया आयरन को, मैं क्यों सिलेक्ट किया स्टील को, उसका प्रॉपर्टीज है, कौन कौन सा मैकेनिकल प्रॉपर्टीज इसमें आ जाता है, इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी, क्रीप, फटीग, है ना, ये कई सारा प्रॉपर्टी आता है, सबके बारे में डिस्कस, सबका एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे यूज किया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट तरह का इंजीनियरिंग मटेरियल्स के बारे में डिस्कस करेंगे, प्रॉपर्टीज के बारे में, नोमेनक्लेचर।
Heat treatment, heat treatment जैसा आपका अगर तबीयत खराब होता है आप डॉक्टर के पास जाते हो, दवा देता है। वही क्या करते हैं कभी कभार जब हम लोग कास्टिंग करते हैं, वेल्डिंग करते हैं, तो अंदर में स्ट्रेस जनरेट हो जाता है उस मेटल का, फिर उसको गर्म करते हैं, धीरे धीरे गर्म करते हैं, धीरे धीरे ठंडा करते हैं, उससे उसका क्या होता है अंदर का जो मोलिकुलर स्ट्रक्चर है वो रिफाइन हो जाता है। मतलब जैसे तैसे अरेंजमेंट था ना, वो अरेंजमेंट फिर से गर्मी की वजह से सरफेस को छोड़ता है और एक नया अरेंजमेंट में अच्छी तरह से अरेंजमेंट आ जाता है, जिसकी वजह से उसका मैकेनिकल प्रॉपर्टी इन्हांस हो जाता है। खैर ये सब तो और डिस्कस करेंगे क्लास में। तो ये पढ़ना इंजीनियरिंग मटेरियल। तो कुल मिलाकर अगर बात करा जाए, अगर तीन आपका मेजर मेजर सेक्शन एक आ गया थर्मल का, वैसे कहा जाए तो थर्मल का वर्कशॉप का, लेकिन अगर मैं सब्जेक्ट बात करता हूं तो थर्मल इंजीनियरिंग में तीन सब्जेक्ट, एक आपका थर्मोडायनेमिक्स आ गया है ना, दूसरा आ गया आपका आईसी इंजन, तीसरा आ गया आपका आरएसी, चौथा अगर मैं बात करता हूं तो आ जाता है इंजीनियरिंग मटेरियल, और अगर मैं पांचवा बात करता हूं तो पांचवा आ जाता है कास्टिंग, छठा बात करता हूं मेटल कटिंग, सातवां बात करता हूं तो आपका वेल्डिंग, आठवां बात करता हूं तो फिटिंग, और नौवां बात करता हूं तो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। तो नौ एक तरह से सब्जेक्ट आपको दिया गया है। मेजर अगर सेक्शन का कहा जाए तो दो ही सेक्शन में कंप्लीट हो जाता है, एक वर्कशॉप के बारे में और एक आपका थर्मल साइंस के बारे में। आप समझ ही गए होंगे। अब देखो यहाँ कास्टिंग की बात करा जाए तो कास्टिंग में पैटर्न बनाते हैं, जैसे आप समझो ना, कभी ईंटा बनाते हुए देखो, ईंटा का फर्मा बनाया जाता है लकड़ी का, उसमें क्या किया जाए, जो मिट्टी रहता है और रेत जिससे ईंटा बनाते हैं, ब्रिक बनाते हैं, उसको उसके ऊपर डाल दिया जाता है, फिर सूखने के लिए रेडी हो जाता है, जब सूख जाता तो रेडी हो जाता है, वही पैटर्न हो जाता है, जो रिप्लिका कहा जाता है, हूबहू जैसा कास्टिंग करेगा वैसा पैटर्न आ जाता है, है ना। अब उसके लिए मोल्डिंग सैंड, वही बात है कि इसको प्रिपेयर करने के लिए मोल्डिंग सैंड का यूज करते हैं, उसका प्रॉपर्टीज कुछ, कास्टिंग अलग अलग तरह का प्रोसेस होता है, उसमें डिफेक्ट देखने को मिलता है, अलग अलग तरह का कास्टिंग प्रोसेस, सबके बारे में समझेंगे क्या क्या डिफेक्ट हो सकता है, वो हो गया। सिमिलरली मेटल कटिंग में बात करा जाए तो क्लासिफिकेशन ऑफ मशीन टूल। अब मशीन टूल मतलब क्या होता है, जिसको कटिंग कर रहे हो, जैसे चक्कू से हम लोग आलू काटते हैं, प्याज काटते हैं, सब्जी काटते हैं, उसी तरह से मशीन टूल होता है। ये मेरा सिंगल पॉइंट भी होता है और मल्टी पॉइंट भी होता है। जैसे आपके घर में जो चक्कू है वो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है, लेकिन ये मल्टी पॉइंट भी हो सकता है। जैसे अगर कोई मिलिंग मशीन आप देखे हो, ग्राइंडिंग मशीन देखते हो, इस तरह से रहता है। ये क्या करता है, अगर मान लो ये वर्कपीस के ऊपर चलावा रहे हैं तो देखो ये एक कटिंग टूल है, दो कटिंग टूल है, तीन कटिंग टूल, ये सभी क्या पॉइंट है, कटिंग पॉइंट है। तो मल्टी पॉइंट है, इसको कहा जाता है मल्टी पॉइंट कटिंग टूल। इसको क्या कहा जाता है, मल्टी पॉइंट, मल्टी पॉइंट, क्योंकि एक से ज्यादा पॉइंट है जो कि कटिंग कर रहा है। और इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम लोग सिंगल पॉइंट। तो सारे कटिंग टूल्स के बारे में समझेंगे। Basic operation lathe, lathe machine master mother of the all machine कहा जाता है, क्योंकि लेथ मशीन आप देखे होंगे उसमें हम लोग कटिंग भी कर सकते हैं, उसमें फिनिशिंग भी कर सकते हैं, उसमें ड्रिलिंग भी कर सकते हैं, यानी कि बहुत सारा प्रोसेस जो है आप एक मशीन में कर सकते हो, इसलिए मदर ऑफ ऑल मशीन आ जाता है, उसके बारे में समझेंगे। फिर drilling, shaper, milling, cutting tool, material, कौन कौन मटेरियल का कैसा बना जाता है, क्योंकि आप सोचोगे मान लो मैं कॉपर का बना दूंगा चक्कू और लोहा का कटूंगा, लोहा या कास्ट आयरन को कट करूं या फिर स्टील को, तो भाई कॉपर से ज्यादा मजबूत तो मेरा आयरन है या स्टील है, तो मेरा पता चलेगा कि कटिंग टूल ही टूट जाएगा। आप चक्कू क्यों यूज करते हो स्टील वगैरह, क्योंकि आपको पता सिंपल मैं सब्जी काटूंगा, लेकिन हो सकता है कि आपको लोहा ही काटना है या स्टील को ही काटना, तो फिर आप जो चक्कू यूज करोगे उसका बहुत ज्यादा हेवी आपका प्रॉपर्टीज होना चाहिए, अच्छा प्रॉपर्टीज होना चाहिए। तो वो कटिंग टूल किस मटेरियल का रहता है वो देखेंगे। वर्क होल्डिंग डिवाइसेस, जैसा आप यूज यूज किए होंगे आप लोग अपना डिप्लोमा बीटेक वगैरह में, जब हम लोग करते थे तो वर्कशॉप में हम लोग को फाइलिंग करने दिया जाता था, तब एक वॉइस आ जाता था जिसको पकड़ा जाता था, तो वही अलग अलग तरह का होल्डिंग डिवाइस, पकड़ने वाला डिवाइस। फिर कटिंग पैरामीटर जैसे स्पीड, फीड का, डेप्थ ऑफ कट, कितना अंदर तक डेप्थ डाल के कटिंग करेंगे, कितना फीड अंदर देंगे, कितना स्पीड रखेंगे। भाई सॉफ्ट मेटल को कट करो तो कितना स्पीड दोगे, हार्ड मेटल को कट करोगे तो कितना स्पीड दोगे, पता चला बहुत ही हार्ड मेटल है, बहुत ही स्पीड दे रहे हो तो आपका कटिंग टूल ही टूट जाएगा। तो उन सब में ध्यान देना है। उस तरह वेल्डिंग का बात करा जाए, अलग अलग तरह का वेल्डिंग हो जाता है, है ना। इलेक्ट्रिक आर्क, अब आर्क जनरेट होता है जिसकी वजह से मान लो मेटल पीस है और मैं इधर से आपका इलेक्ट्रोड आ रहा है इस तरह से, तो बीच में आपका यहाँ पे आर्क जनरेट होता है, यही आर्क की वजह से यहाँ वेल्डिंग होता है जो मेल्ट करता है, जो वर्कपीस को मेल्ट करता है। फिर फिलर मटेरियल हम लोग डालते हैं, यहाँ से फिलर मटेरियल को मेल्ट करके वहां पे डालते हैं तो वहां पे चिपक जाता है, उसी को आर्क कहा जाता है, है ना, वो करंट की वजह से होता है। फिर गैस वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग क्या क्या, कौन कौन सा गैस का यूज किया जाता है उस सभी इक्विपमेंट के बारे में। इसके अलावा हम लोग यहाँ बात करेंगे सोल्डरिंग और ब्रेजिंग के बारे में भी, कि यहाँ पे देखो जितनी तरह का वेल्डिंग है वो तो जानना ही जानना है, वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग प्रोसेस के बारे में, अदर इक्विपमेंट के बारे में, या सोल्डरिंग और ब्रेजिंग क्या आ जाता है इसके बारे में समझेंगे। लो टेम्परेचर में काम करता है लेकिन कहाँ कहाँ भी यूज करते हैं, क्या क्या इसमें सोल्डर वगैरह होता है, सबके बारे में समझना है। टाइप ऑफ सीट, अब यहाँ पे थोड़ा बहुत सीट के बारे में पढ़ना है, ये भी आपको जानना पड़ेगा, है ना। इसके अलावा tool are use in the sheet metal, कौन कौन तरह का टूल यूज करते हैं। सीट, दो सीट बड़ा बड़ा देखते हो ना, चादर जो होता है, है ना, चादर से बक्सा वगैरह देखते हो घर का बनाया जाता है, या यही सीट मेटल से हम लोग कभी कभार स्टील का गेट वगैरह बनाते हैं, या कई जगहों पे आप देखते हो कार हो गया, सीप हो गया, है ना, बड़ा बड़ा ट्रक हो गया, आपके घर में जो भी बाइक भी देख लो ना, बाइक का जो इंजन बनाया जाता है, जो आपका टंकी होता है पेट्रोल का टंकी, वो भी एक तरह से सीट मेटल का ही रहता है। तो उसके लिए कौन कौन सा टूल यूज करते हैं कटिंग के लिए, शेपिंग करने के लिए, उसको बेंड करने के लिए, उन सब के बारे में पढ़ना है। फिटिंग में जैसे कहा फिटिंग वगैरह करने के लिए कितना तरह का हम लोग टूल का यूज करते हैं, उन सब के बारे में समझना है। इसके अलावा अगर बात करें मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, मेजर करने के लिए जैसे वर्नियर स्केल हो गया, सिंपल स्केल हो गया, डिवाइडर हो गया, ये सब हो गया, है ना। कई सारा गेज आ जाता है, कई सारा कैलिपर आ जाता है, वर्नियर कैलिपर वगैरह आ जाता है, कैलिपर के बारे में समझेंगे। आउटसाइड इनसाइड माइक्रोमीटर आ जाता है, ये सब मेजरमेंट के लिए यूज आता है, तो इन सब के बारे में हम लोग को समझना है। फिर इंजीनियरिंग मटेरियल के बारे में जैसे कहा अलग अलग तरह डिफरेंट मटेरियल जो इंजीनियर हम लोग यूज करते हैं उन सब का क्या क्या खासियत है, क्या क्या प्रॉपर्टीज है, नोमेनक्लेचर है, और ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, मटेरियल में भी कोई डिफेक्ट अगर आ जाता है उसका ट्रीटमेंट कैसे कैसे उसको सुधारा जाता है। तो ये सब जो है ना हम लोग को देखना पड़ेगा in mechanical engineering department. Clear? तो ये सब आपको पढ़ाना। इसके अलावे इसमें मैं आप लोग को क्वेश्चन वगैरह करवाऊंगा। अब ये क्वेश्चन क्या क्या रहेगा, पहली बात जो भी अलग अलग तरह का अलग अलग एग्जाम में, जैसे हरियाणा हो गया, त्रिपुरा हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, और कई कई जगहों पे जहां जहां भी आप लोग का आईटीआई प्रिंसिपल का एग्जाम हुआ है उन सभी का एमसीक्यू करवाएंगे जो प्रीवियस में पूछा गया है। इसके अलावे ऑल एईजेई इंडिया के इंडिया के इंडिया के जितने भी ऑल एई एन जेई का जो एग्जाम हुआ है, सब क्वेश्चन करवा देंगे। मतलब SSC, RRB, are senior section engineer और कहीं पे भी जो जेई होता है, यूपी का, एमपी का, राजस्थान का, बिहार का, झारखंड का, हर जगह का, समझ गए मेरी बात कि नहीं, हर जगह का, छत्तीसगढ़ रहे, हिमाचल रहे, हरियाणा रहे, पंजाब रहे, जो भी जेईई का एग्जाम हो वो भी क्वेश्चन कर देंगे। मतलब इतना कलेक्शन करवा देंगे कि आप लोग को कभी भी दिक्कत नहीं होगा। जहां पे आप लोग को न्यूमेरिकल, वन लाइनर, कॉन्सेप्चुअल सभी तरह का क्वेश्चन करवाया जाएगा और साथ ही साथ लाइव डाउट सेशन वगैरह तो चलते रहेगा। तो ये सभी चीजें था। अब यहाँ पे मैं आपको बताने वाला था एक चीज के बारे में सिलेबस के ऊपर कि भाई एमपी का जो आया था आईटीआई प्रिंसिपल, क्या उसके साथ हूबहू मैच करता? बिल्कुल। आप देखना यहाँ पे fundamental of thermal science, fundamental of thermal science, देखो introduction to thermodynamics, properties, form of energy, thermodynamic system, steady flow and system. देखो introduction to thermodynamics, properties, form of energy, thermodynamic system, steady flow system हो गया कॉमन। देखो टाइप्स ऑफ वर्क, यहां देखो types of work, thermodynamic process, law of thermodynamics, thermodynamic process, law of thermodynamics, Carnot theorem, concept of enthalpy entropy, Carnot theorem, concept of enthalpy entropy. देखो अब आ जाता है आईसी इंजन पे, ये तो थर्मो हो गया, आईसी इंजन देख लो, introduction to IC engine, two stroke, four stroke, CI engine, SI engine, auto, diesel हो गया। देखो introduction to IC engine, two stroke, four stroke, SI, CI, auto, diesel हो गया। Basic, basic of idea of refrigeration air conditioning, basic idea of refrigeration air conditioning. अब देखो वर्कशॉप का देख लो, और ये ये किसका है, ये आपका एचपीएससी का है, है ना। और ये अगर बात करें तो ये आपका एमपीएससी का है, है ना, एमपी में जो आया था आईटी प्रिंसिपल का, समझ गए, यह जो प्रिंसिपल का आया था, प्रिंसिपल ग्रेड वन का प्रिंसिपल वही था। देखो यहाँ पे measurement instrument and gauge, introduction to manufacturing process, देखो measurement instrument of gauge, introduction to manufacturing, कोई भी आप देख लो ना, फिटिंग का देख लो, introduction, tools and fitting, measure marking, sawing, filing, tapping, die, introduction to drill. देखो यहाँ पे introduction, tools and fitting, measurement, marking, sawing, filing, taping to drill. Welding में देखो brief introduction, electric arc, gas welding process, equipment. देखो यहाँ पे वेल्डिंग बात करें, brief introduction, electric arc, gas welding and equipment, soldering and brazing process. देखो यहाँ पे soldering brazing process, type of sheet ferrous non ferrous, ये भी है, type of sheet ferrous non ferrous, मतलब हूबहू उसी में डाल दिया। मेटल कटिंग देख लो, इंट्रोडक्शन, यहाँ देखो classification of lathe tools, cutting tool, basic operation of lathe, drilling, shaper, milling, cutting tool, workshop, work holding device, cutting parameter, speed, feed, depth. देखो यहाँ पे स्पीड, फीड, डेप्थ है कटिंग पैरामीटर में, ड्रिलिंग, शेपर, मिलिंग वही है, सब कुछ सेम है। कास्टिंग में देखो type of pattern type, moulding sand, its properties, casting process, defect. देखो यहाँ पे अगर बात यहाँ पे करते हो जस्ट अ मिनट, यहाँ देखो pattern type, moulding sand, its property, casting defect और प्रोसेस। आप देखोगे पूरी तरह वो सेम का सेम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, कोई भी चीज यहाँ पे मेंशन नहीं है जो कि एक्स्ट्रा है। तो आप बिल्कुल उसी बैच को हम लोग निकाले, इंटरव्यू का तब तैयारी कर रहा है हम लोग। अगर मैं पूरी तरह से मैं बोल रहा हूँ, जहां तक हम लोग जब पढ़ा रहे थे मुझे याद है कि कोई भी इसको प्रिपरेशन नहीं करवा रहा था, हम लोग रेगुलर आप जाए चाहे अभी भी चेकआउट कर सकते हो, सिलेबस पूरा पढ़ा हुआ, आप कई सारा आपको कंटेंट देखने को मिल जाएगा, इंटरव्यू गाइडेंस के लिए वो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा चैनल में। आप जाओगे प्लेलिस्ट में, वीडियोज में सर्च देखोगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो हम लोग उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पूरा मेहनत से पढ़िएगा, और जिस तरह से हम लोग एमपी में जो आईटीआई प्रिंसिपल का वैकेंसी आया था, हम लोग रिजल्ट जिस तरह से दिया गया था, हम लोग के केवल हम लोग 70 से लेकर 80% तक का दिए थे रिजल्ट, हम लोग इस बार भी वही मेहनत करेंगे, दोनों हम लोग साथ में मिलकर करेंगे, आप लोग भी और हम लोग का पूरा टीम मेहनत करेगी और इसी तरह से आप लोग को अच्छा से अच्छा रिजल्ट देना है। चलिए डियर स्टूडेंट, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। कोई दिक्कत होगा तो आप कमेंट करिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में लाइव डाउट के सेशन के साथ, कोर्स क्लास के साथ। तब तक के लिए good bye and God bless you all. Thank you so much for watching.